नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक विशेष स्थल जगन्नाथपुरी के पुराने और रोचक संबंध के बारे में, भगवान नीलमाधव के साथ। नीलमाधव का क्या महत्व रहा जगन्नाथपुरी में, ये जानने के लिए चलिए शुरू करते हैं हमारी ये अनोखी यात्रा। पुराणों में इसे धरती का बैकुंठ कहा गया है। यह भगवान विष्णु के चार धामों में से एक है। इसे श्री क्षेत्र, श्री पुरुषोत्तम क्षेत्र, शाक क्षेत्र, नीलांचल, नीलगिरी और श्री जगन्नाथपुरी भी कहते हैं। यहाँ लक्ष्मीपति विष्णु ने तरह तरह की लीलाएं की थी। द्वापर के बाद भगवान कृष्ण पुरी में निवास करने लगे और बन गए जग के नाथ अर्थात जगन्नाथ। यहाँ भगवान जगन्नाथ बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ विराजते हैं। आओ जानते हैं भगवान नील माधव की कथा जो जगन्नाथपुरी से जुड़ी हुई है। यहाँ कथा वर्णन कई तरह या कहें कि भिन्न भिन्न रूप से प्रकट होता है। प्राचीन काल में मालवा प्रदेश में इंद्रुमन नाम का एक राजा था, जिनके पिता का नाम भारत और माता सुमति था। राजा विष्णु जी के परम भक्त थे। एक रात भगवान विष्णु ने उनको सपने में दर्शन दिए और कहा, नीलांचल पर्वत की एक गुफा में मेरी एक मूर्ति है, उसे नील माधव कहते हैं। तुम एक मंदिर बनवाकर उसमें मेरी यह मूर्ति स्थापित कर दो। इस सपने के बाद राजा ने तप किया तो हनुमान जी ने प्रकट होकर उन्हें मंदिर के स्थान और उसके स्वरूप के बारे में बताया और कहा कि तुम पहले मंदिर बनाना प्रारंभ करो तो मैं इसमें तुम्हारी सहायता करूंगा। राजा ने ऐसे ही किया। पुरी के समुद्र तट पर भगवान का भव्य मंदिर बनाया, जिसमें उन्हें कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा। मंदिर बनने के बाद उसमें मूर्ति स्थापना करने का समय आया तो भगवान श्री हरि ने पुनः सपना दिया और संकेत में कहा कि तुम कुछ लोगों को मेरे पवित्र विग्रह को ढूंढने के लिए भेजो। राजा ने विधिवत पूजा करने के बाद श्रेष्ठ मुहूर्त में अपने भाई विद्यापति सहित सभी लोगों को अलग-अलग दिशा में श्री हरि के विग्रह को ढूंढने के लिए भेजा। विद्यापति जिस दिशा में कमल का फूल लेकर चले, उस दिशा में नीलांचल पर्वत के आसपास घने आम्रकानन जंगल और पहाड़ों की श्रृंखलाएं थी।
विद्यापति एक ऐसी जगह गए जहां पर सबर नाम से आदिवासी जाति के लोग रहते थे। कबीले का मुखिया एक गुप्त स्थान पर जाकर भगवान नील माधव की उपासना करता था, जहां पर नील माधव का विग्रह रखा हुआ था। वहां वह किसी को भी नहीं आने देता था। कबीले को सरदार की एक सुंदर लड़की ललिता थी, जिसने विद्यापति को जंगली जानवरों से बचाया था जो घायल हो गए थे। वह लड़की ललिता विद्यापति को अपने घर ले आई और कबीले के सरदार, जिसका नाम विश्वसु था, वह उसका पिता था। ललिता ने पिता को सारा किस्सा बताया कि यह व्यक्ति जंगल में भटक गया और जानवरों ने इसे घायल कर दिया था, तो मैं इसे यहाँ ले आई। विश्वसु ने भी विद्यापति को आश्रय दिया और घायल विद्यापति का उपचार किया। विद्यापति ने दोनों को यह नहीं बताया कि मैं यहाँ किस उद्देश्य से आया हूँ, क्योंकि विद्यापति को पता चल गया था कि विश्वसु और उसकी जाति के लोग ही भगवान नील माधव के विग्रह की पूजा करते हैं और अब मुझे जानना है कि वह विग्रह कहाँ रखा है। बहुत दिन वहाँ रुककर विद्यापति कबीले के लोगों के बीच घुल मिल गया और एक दिन उसका विवाह कबीला के मुखिया विश्वसु की लड़की से हो गया। फिर एक दिन विद्यापति ने अपने ससुर से नील माधव के दर्शन करने की इच्छा व्यक्त की। ससुर विश्वसु ने शर्त रखी कि मैं तुम्हें वहां तक आंखों पर पट्टी बांधकर ले जाऊंगा। विद्यापति ने कहा कि पिताजी जैसा आप उचित समझे। चतुर विद्यापति ने वहां जाते समय अपनी धोती में एक पोटली में रोई के दाने बांध लिए और जब उसकी आंखों पर पट्टी बांधकर उसे ले जाया गया तो रास्ते भर में उसने उन रोई के दोनों को रास्ते में बिखरते गया। अर्थात एक पहाड़ी की एक गुफा में जब उसके आंखों की पट्टी खोली तो उसको उसके सामने प्रभु श्री नील माधव का विग्रह दिखा, जिसमें से तेज प्रकाश निकल रहा था, जिसे देखकर विद्यापति अति प्रसन्न हो गया। फिर जब वे दर्शन कर लौट आए तो कुछ समय बाद जब वे रोई के दाने पौधों में बदल गए तो विद्यापति को वहां तक पहुंचना का मार्ग मिल गया।
फिर एक दिन प्रातः जल्दी उठकर विद्यापति उस मार्ग पर जाने लगे तो उनकी पत्नी ने पूछा, इतनी सुबह कहाँ जा रहे हो? विद्यापति ने कहा कि फूल एकत्रित करने जा रहा हूँ ताकि भगवान को अर्पित कर सकूं और तुम्हारे लिए वैनी बना सकूं। यह सुनकर पत्नी प्रसन्न हो गई। फिर विद्यापति वहां से सीधे नीलांचल पर्वत पर उसे गुफा में चला गया। शंका होने पर उनकी पत्नी भी उनके पीछे गई और उसने देखा कि विद्यापति तो प्रभु नीलमाधव की मूर्ति चुराकर ले जा रहे हैं, तो उसे बड़ा दुख हुआ। विद्यापति ने अपनी पत्नी को सारा किस्सा बताया कि मेरे भाई राजा इंद्रद्युम्न है और उन्होंने एक भव्य मंदिर बनाया है जिसमें प्रभु की इच्छा से ही वह यह विग्रह स्थापित करना चाहते हैं। विद्यापति की पत्नी ने कहा कि मैं तुम्हें रोकने पर विवश हूँ और मेरे पिता यहाँ आए इससे पहले तुम यहाँ से चले जाओ। तुमने हमें धोखा दिया है, परंतु तुम मेरे पति हो तो मैं अभी कुछ और कहूँ उससे पहले यहाँ से चले जाओ। विद्यापति निराश होकर वहाँ से चला जाता है। विश्वसु अपने आराध्य देव की मूर्ति चोरी होने से बहुत दुखी हुआ। उसने सोचा कि इस चोरी में मेरी बेटी ने भी विद्यापति का साथ दिया है, तो उसे अपनी बेटी को काबिल से निष्कासित कर दिया। उसकी बेटी उस वक्त गर्भवती थी। वह वहां से चली गई और एक गुफा में रहने लगी। उधर विद्यापति विग्रह लेकर अपने भाई राजा इंद्रद्युम्न के पास लौट गया। राजा उसे देखकर प्रसन्न हुए और जब उन्होंने अपने महल में विग्रह को रखा तो उसे देखकर वे और भी प्रसन्न हुए, परंतु श्रीहरि प्रसन्न नहीं थे क्योंकि उनके विग्रह को चुराकर लाया गया था। तब उन्होंने राजा को स्वप्न में कहा कि अब तुम मेरी मूर्ति बनाओ किसी श्रेष्ठ मूर्तिकार से। राजा ने कहा कि ऐसा मूर्तिकार कौन होगा जो आपका विग्रह बना सके? भगवान ने कहा कि तुम मेरी मूर्ति बनाने के लिए समुद्र में तैर रहा पेड़ का बड़ा टुकड़ा उठाकर लाओ जो द्वारिका से समुद्र में तैरकर Puri आ रहा है। राजा के सेवकों ने उस पेड़ के टुकड़े को तो ढूंढ लिया, लेकिन सब लोग मिलकर भी उस पेड़ को नहीं उठा पाए।
तब राजा को समझ आ गया कि नील माधव के अनन्य भक्त सबर कबीले के मुखिया विश्वसु की ही सहायता लेनी पड़ेगी। सब उस वक्त हैरान रह गए जब विश्वसु भारी भरकम लकड़ी को उठाकर मंदिर तक ले आया। अब बारी थी लकड़ी से भगवान की मूर्ति गढ़ने की। राजा के कारीगरों ने लाख कोशिश कर ली, लेकिन कोई भी लकड़ी में एक छैनी तक भी नहीं लगा सका। तब तीनों लोक के कुशल कारीगर भगवान विश्वकर्मा एक बुढ़े व्यक्ति का रूप धर कर आए। उन्होंने राजा को कहा कि वे नील माधव की मूर्ति बना सकते हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने अपनी शर्त भी रखी कि वे 21 दिन में मूर्ति बनाएंगे और अकेले में बनाएंगे, कोई उनको बनाते हुए नहीं देख सकता। उन शर्त मान ली गई। लोगों को आरी, छेनी, हथौड़ी की आवाज आती रही। राजा इंद्रद्युम्न की रानी गुंडीचा अपने को रोक नहीं पाई। वह दरवाजे के पास गई तो उसे कोई आवाज सुनाई नहीं दी। वह घबरा गई। उसे लगा बुढ़ा कारीगर मर गया है। उसने राजा को इसकी सूचना दी। अंदर से कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही। तो राजा को भी ऐसा लगा कि सभी शर्तों को और चेतावनियों को दरकिनार करते हुए राजा ने कमरे का दरवाजा खोलने का आदेश दिया। जैसे ही कमरा खोला गया तो बुढ़ा व्यक्ति गायब था और उसमें तीन अधूरी मूर्तियां मिली पड़ी। भगवान नील माधव और उनके भाई के छोटे-छोटे हाथ बने थे, लेकिन उनकी टांग नहीं, जबकि सुभद्रा के हाथ पांव बनाए ही नहीं गए। राजा ने इस भगवान की इच्छा मानकर इन्हीं अधूरी मूर्तियों को स्थापित कर दिया। तब से लेकर आज तक तीनों भाई बहन इसी रूप में विद्यमान है। वर्तमान में जो मंदिर है वह सातवीं सदी में बनवाया गया था। हालांकि इस मंदिर का निर्माण ईसा पूर्व दो में भी हुआ था। यहाँ स्थित मंदिर तीन बार टूट चुका है। एक हजार एक सौ चौहत्तर ईस्वी में Odisha शासक अनंग भीमदेव ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। मुख्य मंदिर के आसपास लगभग तीस छोटे बड़े मंदिर स्थापित हैं। ब्रह्मा और स्कंद पुराण के अनुसार यहाँ भगवान विष्णु पुरुषोत्तम नील माधव के रूप में अवतरित हुए हैं और सबर जनजाति के परम पूज्य देवता बन गए हैं।
और ये था प्रभु नील माधव की महत्वपूर्ण इतिहास। इस अद्भुत कथा से हमें याद आता है कि हमारी धरती इतने उत्सवों, इतिहासों और देवी देवताओं के कहानियों से भरी है। ये प्राचीन कहानी हमें संकल्प देता है कि समय के साथ बदलते हुए भी परंपराओं को याद रखना आवश्यक है। आशा है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपके पास और जानकारी या विचार हैं तो कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद और अपना ध्यान रखिए।